Hello student, myself Rahul Mishra, team botany CLC Sikar. आज हम यहाँ डिस्कस करते हैं GURUNEETi का जो सिक्स्थ नंबर का टॉपिक है पेपर, उसको हम डिस्कस करेंगे, जिसमें हमारा टॉपिक है transport in plants and mineral nutrition. Eleventh का ये प्लांट फिजियोलॉजी के दो चैप्टर हैं, जिससे रिलेटेड हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं हम सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा माप मानदंड संसाधित अभिगमन से संबंध नहीं रखता है, यानी कि फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से कौन सा एक ऑप्शन है जो रिलेटेड नहीं है। अब देखिए, अगर हम फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन या संसाधित अभिगमन की बात करें या सुसाध्य विसरण की बात करें तो इसमें अभिगमन संतृप्तता बिल्कुल होती है। आपने पढ़ रखा है कि अगर जहां प्रोटीन के थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है वहां पर संतृप्तता आ जाती है, तो ये अभिगमन संतृप्तता होगी, इसके साथ ऊर्ध्व अभिगमन नहीं होगा। ध्यान रखना, क्यों? क्योंकि फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन एक टाइप का विसरण ही है जिसमें पदार्थ के अणु स्वयं की अधिक सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गमन करते हैं, अर्थात शिखरोपरिगमन इसमें नहीं होता, ऊर्ध्व अभिगमन इसमें नहीं होता, यानी कि डाउन हिल मूवमेंट होता है। विशिष्ट कला प्रोटीन की आवश्यकता बिल्कुल होती है, ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है जो कैरियर टाइप की भी हो सकती है और चैनल टाइप की भी हो सकती है। उच्च चयनात्मकता बिल्कुल ये फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से रिलेटेड है, जहां प्रोटीन आ जाता है वहां हाईली सिलेक्टिव नेचर भी आ जाता है। तो ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड, क्योंकि इसमें ऊर्ध्व अभिगमन या अपहिल ट्रांसपोर्ट नहीं होता। तो देखिए, which of the following criteria does not pertain to facilitated transport. Facilitated transport के लिए कौन सा क्राइटेरिया एप्लीकेबल नहीं है? ट्रांसपोर्ट सैचुरेशन बिल्कुल होता है, अपहिल ट्रांसपोर्ट नहीं होता, मैंने अभी आपको बताया क्योंकि मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट में higher concentration to lower concentration होता है। Requirement of special membrane protein बिल्कुल ये होता है, इससे रिलेटेड हाईली सिलेक्टिविटी ये भी है। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। जब एक वाहक प्रोटीन झिल्ली के पार एक ही दिशा में दो अणुओं की गतिशीलता को सुगम बनाती है तो इसे क्या कहते हैं? हमने यहाँ पर एंटीपोर्ट सिम्पोर्ट पढ़े हैं, एनसीईआरटी में क्लियर दे रखा है। अगर कैरियर प्रोटीन के थ्रू, मान लीजिए ये क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर ये कैरियर प्रोटीन है, इस कैरियर प्रोटीन के थ्रू अगर एक ही टाइप का मॉलिक्यूल एक स्वयं की उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता जा रहा है तो इस टाइप के मॉलिक्यूल के गमन को हम क्या कहेंगे? क्योंकि इसमें एक ही मॉलिक्यूल भाग ले रहा है या गमन कर रहा है तो इसको कहेंगे हम यूनिपोर्ट। क्या कहेंगे इसको? यूनिपोर्ट।
दूसरा, अगर दो टाइप के मॉलिक्यूल, जैसे यहाँ मैंने ए और बी मॉलिक्यूल बना दिए हैं और कैरियर प्रोटीन के थ्रू दो टाइप के मॉलिक्यूल एक ही दिशा में गमन करते हैं, तो इसको बोलते हैं सिम्पोर्ट। क्या बोलते हैं इसको? सिम्पोर्ट। जबकि अगर दो टाइप के मॉलिक्यूल एक दूसरे के विपरीत ओर अगर ट्रांसफर होते हैं कैरियर प्रोटीन के थ्रू, जैसे ए मॉलिक्यूल इस साइड से इस साइड जा रहा है जबकि बी मॉलिक्यूल इस तरफ से इस तरफ गमन कर रहा है, तो आप देख रहे हो ए और बी के मूवमेंट की दिशा अलग-अलग है, अपोजिट है, इसीलिए इसको बोलते हैं एंटीपोर्ट। तो यहाँ क्या लिख रखा है, एक ही दिशा में दो अणु, तो एक ही दिशा में जब दो अणु जाएँगे तो उसको हम क्या बोलेंगे, सिम्पोर्ट। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। तो ध्यान रखना, when a carrier protein facilitated the movement of two molecule across the membrane in same direction, it is known as symport. क्या आ जाएगा इसका आंसर, सिम्पोर्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। किस प्रकार के पदार्थ का कोशिका झिल्ली से होकर जाना कठिन होगा, यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू किस टाइप के मॉलिक्यूल जो आपको ऑप्शन में दे रखे हैं, कौन किस टाइप के मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट बहुत कठिनाई से होगा। अब देखिए, अगर मैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू किसी मॉलिक्यूल्स के मूवमेंट की बात करूँ तो अगर कोई मॉलिक्यूल किस टाइप का है, हाइड्रोफिलिक नेचर का है, कैसा है, हाइड्रोफिलिक, या वो आयनिक नेचर का है, तो इस केस में ऐसे मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट मेम्ब्रेन के थ्रू जो होगा वो बहुत कठिनाई के साथ होगा। ध्यान रखना, ऐसे मॉलिक्यूल डायरेक्ट मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाते हैं। अब देखते हैं हम इसमें किस प्रकार के पदार्थ का कोशिका झिल्ली से होकर जाना कठिन होगा। सभी पदार्थ, चाहे वह जलभीत वाला अर्धांश हो या फिर जलरागी वाला अर्धांश रखता हो, यानी कि किसी टाइप का मॉलिक्यूल हो, चाहे उसमें हाइड्रोफिलिक पार्ट हो या हाइड्रोफोबिक पार्ट हो, तो क्या दोनों ही टाइप के मॉलिक्यूल्स का जाना कठिन होगा? गलत है, क्योंकि यहाँ अगर मैं बात करूँ, ये अगर जलभीत वाला भाग होगा यानी कि हाइड्रोफोबिक, तब तो यहाँ पर कैसा होगा, ये आसानी से जा सकता है। तो ये ऑप्शन थोड़ा सा क्लियर नहीं है। दूसरा देखते हैं, लिपिड में घुलनशील पदार्थ। अगर लिपिड में घुलनशील पदार्थ होगा, चूँकि मेम्ब्रेन में फॉस्फोलिपिड प्रेजेंट होता है और फॉस्फोलिपिड चूँकि घुलनशील पदार्थ है लिपिड में, तो इस केस में मेम्ब्रेन को डायरेक्ट क्रॉस कर सकता है, तो ये कठिनाई से नहीं आसानी से गुजर जाएगा। जलभीत अर्धांश वाला पदार्थ, जलभीत यानी कि हाइड्रोफोबिक मॉइटी वाला पदार्थ, गलत है ये, ये तो इजीली आसानी से पार कर सकता है। जलरागी अर्धांश वाला पदार्थ, आंसर आएगा फोर्थ। क्यों आएगा? क्योंकि इसमें ऐसा मॉलिक्यूल जिसके पास क्या है, हाइड्रोफिलिक पार्ट प्रेजेंट है, तो वो मॉलिक्यूल मेम्ब्रेन से होकर बहुत कठिनाई से होकर निकलेगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ।
तो ध्यान रखना, which type of substance would face difficulty to pass through the cell membrane. अब देखिए सेल मेम्ब्रेन से होकर कठिनाई की बात करें तो यहाँ पर all substance irrespective of hydrophobic and hydrophilic, मतलब उसके पास हाइड्रोफिलिक है हाइड्रोफोबिक, इससे कोई मतलब नहीं, सारे पदार्थ कठिनाई के साथ मेम्ब्रेन को क्रॉस करेंगे, ये तो गलत है, ठीक है। यहाँ पर ये ऑप्शन इससे क्लियरिटी शो नहीं कर रहा। सबस्टेंस सॉल्यूबल इन लिपिड, ये तो इजीली पार करेगा। सबस्टेंस विथ हाइड्रोफोबिक मॉइटी, यानी कि जिसके पास हाइड्रोफोबिक मॉइटी है तो वो तो इजीली क्रॉस कर जाएगा, लेकिन आंसर क्या आ जाएगा फोर्थ, जिसके पास हाइड्रोफिलिक पार्ट होगा वो बहुत आप कह सकते हो इजीली क्रॉस नहीं कर सकता, उसको क्या होगा, कठिनाई या डिफिकल्टी होगी। आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक दिए गए विलयन में और विलेय मिलाने से क्या होगा। देखिए यहां पर आपको दे रखा है कि विलयन दे रखा है, इसका मतलब अगर मैं विलयन की बात करूं, जैसे मान लीजिए ये एक बीकर है, इस बीकर में हमने क्या ले रखा है, वाटर ले रखा है, और वाटर में क्या ले रखे हैं, सॉल्यूट मॉलिक्यूल। अब आपको पता है प्योर वाटर में जब सॉल्यूट ऐड कर दिया तो इस केस में बन चुका है सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन के अंदर वाटर पोटेंशियल की वैल्यू कैसी होगी, निगेटिव होगी। कैसी होगी, निगेटिव। अब देखिए इसमें और विलेय ऐड कर दिया, जब इसमें और सॉल्यूट ऐड करेंगे और विलेय ऐड करेंगे तो इस केस में वाटर पोटेंशियल की वैल्यू और माइनस में चली जाएगी, तो पहले के कंपेयर में इसकी वैल्यू कैसी हो जाएगी, ज्यादा निगेटिव हो जाएगी, मोर निगेटिव हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर जल विभव कम हो जाएगा, बिल्कुल सही है। इसका जल विभव शून्य हो जाएगा, गलत है, शून्य तो कभी हो ही नहीं सकता क्योंकि निगेटिव में वैल्यू है, और अगर सॉल्यूट ऐड करोगे तो शून्य यानी कि जीरो नहीं होगा बल्कि और निगेटिव हो जाएगा। जल विभव में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, बिल्कुल गलत है, प्रभाव पड़ेगा। जैसा आप देख रहे हो मैंने आपको बता रखा है कि निगेटिव से मोर निगेटिव हो जाएगा, जल विभव बढ़ जाएगा, गलत है, घटेगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, one. Addition of more solute in a given solution will be, अगर एक सॉल्यूशन के अंदर हम मोर सॉल्यूट ऐड करें तो क्या होगा, साई डब्ल्यू की वैल्यू जो पहले चूंकि सॉल्यूशन ले रखा है तो सॉल्यूशन के लिए साई डब्ल्यू की वैल्यू होती है नेगेटिव, और ये जैसे ही और सॉल्यूट ऐड करोगे तो ये मोर नेगेटिव हो जाएगी, यानी कि वाटर पोटेंशियल लोअर हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा one. Make its water potential zero, zero कभी हो नहीं सकता क्योंकि ये माइनस में जाएगा, और not affected the water potential गलत है, आप देख रहे हो अफेक्टेड हो रहा है। राइज इट्स वाटर पोटेंशियल गलत है, ये वाटर पोटेंशियल राइज नहीं होगा बल्कि और उल्टा कम होगा, तो आंसर आ जाएगा वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं।
वाष्पोत्सर्जन और मूल दाब पादपों में जल को कैसे चढ़ाते हैं? अगर मैं यहां पर वाष्पोत्सर्जन की बात करूं तो वाष्पोत्सर्जन कब लगता है, तो ध्यान रखना इसमें ये जो लीफ है, अगर मैं लीफ के अंदर जो स्टोमेटा है उस स्टोमेटा से जब वाटर वेपर के फॉर्म में निकलता है एटमॉस्फेयर में, तो इस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसपिरेशन। और ट्रांसपिरेशन की वजह से जो जाइलम वेसल्स होते हैं उन जाइलम वेसल्स में एक पुलिंग फोर्स जनरेट होता है। इसी पुलिंग फोर्स की वजह से वाटर अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है, यानी कि ट्रांसपिरेशन के थ्रू एक पुलिंग फोर्स लगता है। जबकि अगर मैं रूट प्रेशर की बात करूं तो रूट प्रेशर में वाटर का जब एब्जॉर्प्शन होता है तो वाटर एब्जॉर्प्शन एक्टिव फॉर्म में होता है, तो इस केस में वाटर अंदर आता है, तो इस केस में जाइलम वेसल्स के अंदर एक पुलिंग फोर्स, सॉरी एक पुशिंग फोर्स लगाता है, जिसको हम बोल सकते हैं पॉजिटिव प्रेशर। क्या बोल सकते हैं? Positive pressure. और ये ट्रांसपिरेशन पुल फोर्स है, ये होता है निगेटिव। तो अब देखिए वाष्पोत्सर्जन कैसा हो गया, खिंचाव बल हो गया खींचकर, और मूल दाब कैसा हो गया, धक्का दाब, यानी कि इसमें वाटर मॉलिक्यूल एक दूसरे को पुश करते हैं, धक्का देते हैं। तो इसमें आंसर आ जाएगा थर्ड। ध्यान रखना, धक्का देकर होगा मूल दाब के लिए और खींचकर होगा वाष्पोत्सर्जन के लिए। तो देखिए यहां पर transpiration and root pressure cause water to rise in plant by. अगर मैं ट्रांसपिरेशन की बात करूं तो पुलिंग फोर्स लगेगा, रूट प्रेशर किस टाइप का है, पुशिंग फोर्स होता है, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लंबे वृक्ष की दारू वाहिकाओं में, यानी कि जो जाइलम वेसल्स है उसमें जल का स्तंभ अपने भार से नहीं टूटता, इसका कारण क्या है? तो देखिए जब एनसीईआरटी में हम पढ़ते हैं तो एनसीईआरटी में क्लियर बता रखा है, वाटर की तीन प्रॉपर्टी बता रखी है। कौन कौन सी है? फर्स्ट है कोहेजन, जिसको आप कह सकते हैं ससंजन। दूसरा है एडहेशन, आसंजन, और तीसरा आता है सरफेस टेंशन, जिसको हम बोलते हैं पृष्ठ तनाव। ये तीनों जो गुण हैं जल के, ये तीनों मिलकर वाटर को उच्च तनन सामर्थ्य या हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ प्रदान करती हैं। और इसी टेंसाइल स्ट्रेंथ की वजह से जो वाटर मॉलिक्यूल्स है वो जब तनाव बल लगता है तो उसकी वजह से ऊपर की ओर खिंचते चले जाते हैं और वो जो सतत कॉलम होता है वो टूटता नहीं है। तो इसका कारण क्या हो गया? जल की तनन शक्ति या टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ वाटर। तो ध्यान रखना आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ।
तो a column of water within xylem vessels of tall tree does not break under its weight because of high tensile strength of water. Answer आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट, मूल दाव किसकी वजह से विकसित होता है? अब देखिए मूल दाव किसकी वजह से, मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया था कि जब रूट जो होती है वो रूट मिनरल्स को एक्टिवली एब्जॉर्ब करती है तो वाटर भी क्या होता है, अपने आप जाइलम के अंदर पहुंचता है और जाइलम वेसल्स के और ट्रैकिड्स के अंदर एक पुलिंग फोर्स लगाता है, जिसको हम सॉरी एक पुशिंग फोर्स लगाता है, जिसको हम बोलते हैं क्या, मूल दाव। तो मूल दाव किसकी वजह से होता है, सक्रिय अवशोषण के कारण। तो ध्यान रखना सबसे पहले मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन होता है। जब मिनरल्स को एक्टिवली एब्जॉर्ब किया जाता है तो वाटर मॉलिक्यूल्स भी अपने पोटेंशियल ग्रेडियंट के अकॉर्डिंग मूव करना स्टार्ट करते हैं और वेसल्स के अंदर एक धक्का दाब या पुशिंग फोर्स लगाते हैं, एक पॉजिटिव प्रेशर जिसको बोलते हैं मूल दाव। आंसर आ जाएगा थर्ड। तो root pressure develop due to active absorption, यानी कि आप कह सकते हो एक्टिव एब्जॉर्प्शन की वजह से ये होगा। आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट, किसमें जड़ें जल शोषण में नगण्य कार्य करती हैं? अब देखिए यहां जल अवशोषण में नेग्लिजिबल फंक्शन या नगण्य कार्य कौन करेंगे? ऐसे प्लांट जो एक्वेटिक होंगे, यानी कि एक्वेटिक या जलीय पादप के अंदर जो जड़ें होती हैं वो कम विकसित होती हैं। कैसी होती हैं जड़ें? कम विकसित। और इसीलिए यहां पर वाटर का एब्जॉर्प्शन कौन करता है? उसके पूरी प्लांट बॉडी करती है। अब देखिए मटर की अगर मैं बात करूं, ये स्थलीय पादप है, सूर्यमुखी स्थलीय पादप है, तो इसमें वाटर के एब्जॉर्प्शन के लिए जड़ें बहुत अधिक विकसित होती हैं। गेहूं स्थलीय पादप है, लेकिन पिस्टिया कैसा है? एक्वेटिक प्लांट है। तो आंसर आ जाएगा फोर्थ। चूंकि इसमें एक्वेटिक प्लांट है तो इसकी प्लांट बॉडी ही वाटर का एब्जॉर्प्शन करती है, इसीलिए यहाँ पर रूट्स बहुत कम विकसित होती हैं। तो ध्यान रखना, roots play insignificant role in absorption of water. Like example आ जाएगा पी, इसमें होगा नहीं क्योंकि ये टेरेस्ट्रियल प्लांट है, सनफ्लावर होगा नहीं, टेरेस्ट्रियल प्लांट है, वीट होगा नहीं, लेकिन पिस्टिया होगा जो एक्वेटिक प्लांट है। आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट, पाइनस के बीज कवक के संयोग के बिना अंकुरित और स्थापित नहीं हो सकते, यह किस कारण से होता है? यानी कि Pinus seed can not germinate and establish without fungal association, this is because. तो आप जब एनसीईआरटी पढ़ेंगे क्लियर दे रखा है कि वहां पर चूंकि पाइनस के बीज कवक के बिना ना तो अंकुरित हो सकते हैं ना स्थापित हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक दूसरे के साथ बहुत, अगर मैं कहूं, इनका जो रिलेशनशिप होता है वो ऑब्लिगेट रिलेशनशिप होता है, स्ट्रिक्ट रिलेशनशिप होता है। अगर एक ऑर्गेनिज्म नहीं मिलेगा तो दूसरा ऑर्गेनिज्म भी सरवाइव नहीं कर पाता। इसीलिए ध्यान रखना ये म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल है जिसमें दोनों ही जीव एक दूसरे के साथ बहुत ऑब्लिगेट एसोसिएशन में होते हैं। तो देखिए this is because of it has obligate association with mycorrhiza. तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें? फोर्थ। इसका भ्रूण अपरिपक्व होता है, ये कोई कारण नहीं है। बीज में बाधक उपस्थित होते हैं जो अंकुरण को रोकते हैं, गलत है ये। अंकुरण को ऐसा कोई कारण नहीं है। बीज आवरण बहुत कठोर होता है, ये भी गलत है। आंसर आएगा फोर्थ। ध्यान रखना ये तीनों ही ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं टेन, रात्रि में या पूर्ण प्रातः काल में घास की पत्तियों के शीर्ष से जल के द्रव अवस्था में निकलने को सुगम बनाने में कौन सी प्रक्रिया उत्तरदायी होती है? तो ध्यान रखना, अगर मैं ये जो क्वेश्चन दे रखा है ये प्रक्रिया बता रखी है गटेशन या बिंदु स्राव। बिंदु स्राव में क्या होता है, क्योंकि ये बिंदु स्राव या तो प्रातः काल के समय होता है या रात्रि में होता है। तो इस टाइम पर क्या होता है, चूंकि ट्रांसपिरेशन की रेट कम होती है तो पत्तियों के किनारे से जल का बूंदों के रूप में निकलना, इसी को हम क्या बोलते हैं, बिंदु स्राव या गटेशन। और ये जो गटेशन होता है ये किसकी वजह से होता है, ये रूट प्रेशर की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है? रूट प्रेशर, यानी कि वाटर का एक्टिव एब्जॉर्प्शन होता है। क्योंकि ट्रांसपिरेशन की रेट कम है तो जो वाटर है वो पुलिंग पुशिंग फोर्स की वजह से ऊपर की ओर जाता है और ये बूंदों के रूप में बाहर निकलने लगता है। तो इसीलिए आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ, मूलीय दाब। आंसर आ जाएगा रूट प्रेशर। ठीक है, तो ध्यान रखना, pressure responsible for facilitating loss of water in liquid form the tip of grass blade at night and early morning. ये एग्जाम्पल आपको बता रखा है गटेशन प्रोसेस के लिए, और गटेशन किसकी वजह से होता है, रूट प्रेशर की वजह से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ये आपको एक मैचिंग दे रखी है सूची वन और सूची टू, तो लिस्ट वन और लिस्ट टू को आपको मिलाना है। अब देखते हैं हम इसमें ससंजन, ससंजन क्या होता है, तो देखिए अभी मैंने आपको तीन प्रॉपर्टीज बताई थी। अगर मैं ससंजन की बात करूं तो जल के अणुओं के मध्य जो आकर्षण बल लगता है उसको हम क्या बोलते हैं, ससंजन। तो जल के अणुओं के बीच आकर्षण बल, यानी कि एक आ गया सेकंड, दूसरा देखिए आसंजन। आसंजन होता है जिसमें जल के अणु और किसी पोलर सरफेस के बीच में, या आप कह सकते हो पोलर सरफेस के बीच में जो आकर्षण बल लगता है उसको हम बोलते हैं आसंजन। तो आप देखिए ध्रुवीय पृष्ठों के मध्य आकर्षण बल। दूसरा पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव का मतलब होता है जब जल के अणु अगर द्रव अवस्था और गैसियस स्टेज में होते हैं तो गैसियस स्टेज की तुलना में जो वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं जो लिक्विड स्टेज में, उनमें आकर्षण बल ज्यादा लगता है, तो इसको हम बोलते हैं क्या, पृष्ठ तनाव। तो द्रव अवस्था में अपेक्षाकृत अधिक आकर्षण बल की उपस्थिति, ये किसका उदाहरण है, पृष्ठ तनाव। बिंदु स्राव। बिंदु स्राव का मतलब है द्रव अवस्था में जल की हानि, यानी कि ए का आ गया सेकंड, बी का आ गया फोर्थ, तो आंसर आ जाएगा अपना फोर्थ। तो ध्यान रखना, अगर मैं कोहेजन की बात करूं तो mutual attraction between water molecules, तो देखिए mutual attraction among water molecules, A का सेकंड, एडेशन क्या आ जाएगा, अट्रैक्शन टुवर्ड्स पोलर सरफेस, तो वाटर का पोलर सरफेस के अगेंस्ट में जो अट्रैक्टिव फोर्स होता है तो वो क्या है, एडेशन। सरफेस टेंशन क्या है, जो more attraction in liquid phase, water का लिक्विड फेज में ज्यादा अट्रैक्शन होता है मॉलिक्यूल्स के बीच में। और गटेशन क्या है, loss of water in liquid phase. तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक एपोप्लास्टिक पथ के दौरान नहीं देखा जाता है। अब देखिए, अगर मैं आपको ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स की बात करूं, मतलब पादपों में जब वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है तो वो अंदर की तरफ, डीपर लेयर्स की तरफ जब मूव करता है तो उसके लिए दो रास्ते होते हैं। एक होता है एपोप्लास्टिक पाथवे और दूसरा आता है सिम्प्लास्टिक। कितने पाथवे होते हैं, दो, एपोप्लास्टिक और सिम्प्लास्टिक। ये जो एपोप्लास्टिक पाथवे होता है ये नॉन लिविंग पार्ट से होकर होता है, लाइक जैसे यहां पर इंटरसेल्यूलर स्पेस है या सेल वॉल से होकर जब वाटर मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, एपोप्लास्टिक मूवमेंट। अब ध्यान रखना, एपोप्लास्टिक मूवमेंट में कभी भी वाटर मॉलिक्यूल्स मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि यहां पर अगर मेम्ब्रेन को क्रॉस करेगा वो किस टाइप का माना जाएगा, सिम्प्लास्टिक। तो ध्यान रखना, एपोप्लास्ट में नॉन लिविंग पार्ट से होकर होगा और सिम्प्लास्टिक इसमें प्रोटोप्लाज्म या मेम्ब्रेन से होकर या जो इसमें दोनों प्लांट सेल के बीच में जो प्लाज्मोडेस्मेटल कनेक्शन होता है उससे होकर मूवमेंट होगा, इसको हम कहेंगे सिम्प्लास्टिक मूवमेंट। अब देखिए इसमें क्या बोला है, एपोप्लास्टिक पथ के दौरान नहीं देखा जाता, इस संचलन में कोशिका झिल्ली के पार जाना नहीं होता। ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट दे रखा है। मैंने अभी आपको बोला कि एपोप्लास्टिक पथ में वाटर का जो मूवमेंट होगा वो कभी भी झिल्ली को पार नहीं करेगा, तो ये स्टेटमेंट राइट है। इस संचलन में कोशिका द्रव्य प्रवाह सहायता करता है, ये गलत है। क्यों? क्योंकि यहां पर जो सिम्प्लास्टिक मूवमेंट होता है, इस सिम्प्लास्टिक मूवमेंट में एपोप्ला ये कोशिका द्रव्य प्रवाह या इसको हम कह सकते हैं साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग मदद करता है सिम्प्लास्टिक में, लेकिन पूछा गया है एपोप्लास्टिक का, तो ये इसके लिए एप्लीकेबल नहीं है। एपोप्लास्ट सतत है और यह जल संचलन में कोई बाधा नहीं डालता, ये भी सही है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट है। अगर मैं एपोप्लास्ट की बात करूं तो एपोप्लास्ट में जो सेल वॉल होती है वो आपस में इंटरकनेक्टेड होती है, तो एपोप्लास्ट पथ कैसा होता है, कंटिन्यूअसली प्रेजेंट होता है, और चूंकि इसमें कोई ज्यादा मटेरियल होते नहीं, इसलिए ये वाटर मॉलिक्यूल्स के मूवमेंट में कोई भी बाधा उत्पन्न नहीं करता। जल का संचलन अंतराकोशिकीय स्थानों और कोशिका भित्ति द्वारा होता है, बिल्कुल सही है। इसमें वाटर मॉलिक्यूल्स का जो मूवमेंट होगा वो इंटरसेल्यूलर स्पेस से होकर तथा कोशिका भित्ति से होकर होता है, ये सही है। और पूछा क्या गया था, कौन एपोप्लास्ट से संबंधित नहीं है, तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। तो ध्यान रखना एपोप्लास्टिक पाथवे में जो मूवमेंट होता है उसमें सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं किया जाता, डज नॉट क्रॉस, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट है क्योंकि एपोप्लास्टिक में कहीं भी क्रॉस नहीं किया जाएगा मेम्ब्रेन को। Movement is aided by cytoplasmic streaming, गलत है, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग हेल्प करती है सिम्प्लास्टिक में, एपोप्लास्टिक में नहीं। Apoplastic is continuous and does not provide any barrier to water movement, ये बिल्कुल राइट है। Movement of water occurs through intercellular space and walls of the cell, ये भी सही है, तो आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट, पादपों में जाइलम रस का रसारोहण मुख्यतः किसके द्वारा होता है? यानी कि पादपों में जाइलम के अंदर जो कंटेंट होता है, तो जाइलम वेसल्स के अंदर उपस्थित रस को हम क्या बोलते हैं, यहाँ पर सेप बोलते हैं, जाइलम सेप। और उस जाइलम सेप का अपवर्ड मूवमेंट जब होता है तो इसको हम क्या बोलते हैं, रसारोहण या एसेंट ऑफ जाइलम सेप। किसके द्वारा होता है? तो देखिए जल के अणुओं के बीच ससंजन और आसंजन द्वारा, मूल दाब द्वारा, रंध्र छिद्र के कारण, ऊपरी और निचली बाह्य त्वचा पर रंध्रों के वितरण के कारण। इसमें आंसर आएगा वन। क्या आएगा आंसर? वन। क्यों आएगा? तो देखिए, अगर हम यहाँ पर ये मान लीजिए मैंने जाइलम बना रखा है, क्या है ये? जाइलम। जाइलम के अंदर जब वाटर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे, ये वाटर मॉलिक्यूल्स की एक सतत श्रृंखला है जो ऊपर की ओर अपवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है। अब देखिए यहाँ पर जब ये अपवर्ड मूवमेंट जा रहा है तो दो बल यहाँ पर मुख्य रूप से काम कर रहे हैं। एक तो इन दोनों वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच में अट्रैक्शन फोर्स, जिसको हम क्या बोलते हैं, कोहेजन, और वाटर मॉलिक्यूल्स और इस पोलर सरफेस जो, अ, जाइलम वेसल्स है इसकी सरफेस और वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स काम कर रहा है उसको बोलते हैं एडहेशन। तो कोहेजन और एडहेशन की वजह से ये वाटर मॉलिक्यूल्स अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा? वन। तो ध्यान रखना, ascent of xylem sap plant mainly accomplished by cohesion and adhesion between water molecules. ये मैंने यहाँ शो कर दिया है कि वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ आपस में जो अट्रैक्शन फोर्स है वो कोहेजन है, जबकि इसका पोलर सरफेस के साथ जो अट्रैक्शन फोर्स है एडहेशन। ये दोनों मिलकर ही वाटर को अपवर्ड मूवमेंट कराने में हेल्प करते हैं। आंसर आ जाएगा वन। नेक्स्ट, रंध्र चलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सबसे वैध और अभिनव व्याख्या करता है? Which one gives the most valid and recent explanation of stomatal movement? तो स्टोमेटल मूवमेंट का मतलब होता है opening and closing of stomata, ठीक है। अब यहाँ opening of closing of stomata के लिए जो सबसे मोस्ट एक्सेप्टेबल थ्योरी है वो है active K positive and H positive exchange theory. इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या बताया गया था, जैसे मान लीजिए ये मैंने गार्ड सेल्स यहाँ बना दिए हैं, ये क्या है, गार्ड सेल्स। अब देखिए ये अभी स्टोमेटा किस कंडीशन में है, क्लोज कंडीशन में है। अब ये गार्ड सेल्स के पास में होती है सब्सिडरी सेल्स। तो जब लाइट इन गार्ड सेल्स पर आती है, यानी कि जैसे ही दिन के समय लाइट आती है, तो ये जो सब्सिडरी सेल्स है, इस सब्सिडरी सेल्स से पोटेशियम आयन के पॉजिटिव आयन कहाँ मूव कर जाते हैं, गार्ड सेल्स के अंदर। तो गार्ड सेल्स के अंदर जब पोटेशियम आयन मूव करेंगे तो इस केस में क्या होता है, गार्ड सेल्स के अंदर सॉल्यूट कंसंट्रेशन बढ़ जाती है। सॉल्यूट कंसंट्रेशन बढ़ने से सब्सिडरी सेल्स से वाटर गार्ड सेल्स में आने लगता है, जिससे टर्जिडिटी बढ़ जाती है गार्ड सेल्स की और स्टोमेटा ओपन हो जाते हैं।
तो आप देख रहे हैं स्टोमेटा ओपन हो चुके हैं। तो ये किसकी वजह से हुआ? पोटेशियम आयन के गार्ड सेल्स के अंदर जाने की वजह से, यानी कि अंतःस्राव या इनफ्लक्स की वजह से। अब देखिए जब क्लोजिंग होगी, जब शाम के समय लाइट चली जाती है तो क्या होता है, ये जो गार्ड सेल जिसके अंदर अभी पोटेशियम आयन इंटर किए थे, अब ये पोटेशियम आयन वापस मूव करेंगे कहां पर? सब्सिडरी सेल्स में। तो जब गार्ड सेल से वापस पोटेशियम आयन सब्सिडरी सेल्स में जाएंगे तो गार्ड सेल्स के अंदर वाटर पोटेंशियल की वैल्यू बढ़ जाती है और वाटर वापस कहां लौट जाता है? सब्सिडरी सेल्स के अंदर लौट जाता है। तो गार्ड सेल्स के अंदर टीपी की वैल्यू कम हो जाती है और स्टोमेटा वापस कैसे हो जाते हैं? क्लोज। तो आप देखिए क्लोजिंग के टाइम पर पोटेशियम आयन गार्ड सेल से बाहर मूव कर गए, यानी कि पोटेशियम का बहिर्स्राव हुआ। तो आप कह सकते हैं कि जो रंध्र के चलन के लिए मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी होती है वो कौन सी है? Active potassium ion exchange theory. तो ध्यान रखना ये सबसे मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी है opening and closing of stomata के लिए। तो ध्यान रखना स्टोमेटल मूवमेंट के लिए जो थ्योरी है potassium influx and efflux. Influx कब होगा? जब ओपनिंग होगी तब इनफ्लक्स होगा गार्ड सेल्स के अंदर पोटेशियम आयन का, और जब क्लोजिंग होना होगी तो गार्ड सेल से पोटेशियम आयन आउटसाइड मूव करेंगे, यानी कि इनका इफ्लक्स होगा। आंसर आ गया थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वार कोशिकाओं को घेरने वाली विशिष्टीकृत बाह्य त्वचीय कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? अब देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि यहां पर ये जो गार्ड सेल्स होती हैं, इन गार्ड सेल्स के पास में जो सेल्स प्रेजेंट होती हैं इनको बोलते हैं सब्सिडरी सेल्स। जैसे ये दो गार्ड सेल्स हैं, गार्ड सेल्स के पास में जो सेल्स प्रेजेंट होंगी स्पेशलाइज्ड एपिडर्मल सेल्स, इनको हम क्या कहेंगे? Subsidiary cells. क्या कहेंगे? सब्सिडियरी सेल्स, या हिंदी में इनको हम कहेंगे सहायक कोशिकाएं। तो आप देखिए लेंटी से बातरंध्र गलत है, यहां इनको बातरंध्र नहीं बोलते। पूरक कोशिकाएं गलत है, ये लेंटी सेल्स में आती हैं, कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स, लेकिन पूछा किसके बारे में गया है? गार्ड सेल, सॉरी ये गार्ड सेल्स के पास में जो होती हैं। सहायक कोशिकाएं बिल्कुल सही आंसर। आवर्त कोशिकाएं बुलीफॉर्म सेल्स, ये लीफ के अंदर एपिडर्मिस लेयर में पाई जाती हैं, गार्ड सेल्स के बाहर नहीं होती, तो आंसर आ जाएगा थर्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पादप पत्ती से जल वाष्प रंध्रों के द्वारा बाहर आता है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान उसी रंध्र से कार्बन डाइऑक्साइड पादप में विसरित होता है। उपर्युक्त कथनों में कारणों पर विचार कर एक विकल्प चुनिए। अब देखिए इसमें बोला गया है कि water vapour comes out from the plant leaf through the stomatal opening, through the same opening carbon dioxide diffuse into the plant during photosynthesis. तो इसका रीजन क्या है, यानी कि एक ही स्टोमेटा है, उसी स्टोमेटा से वाटर वेपर बाहर निकल रहा है, उसी स्टोमेटा से CO2 जो है, या आप कह सकते हो कार्बन डाइऑक्साइड, वो प्लांट के अंदर आ रही है फोटोसिंथेसिस के लिए। तो ये एक दूसरे के साथ एक्सचेंज हो रहे हैं एक ही स्टोमेटा से, किसके कारण हो रहा है उसका रीजन हमें बताना है। तो एक प्रक्रिया दिन में तथा दूसरी प्रक्रिया रात में होती है, गलत। आप देखिए ट्रांसपिरेशन भी दिन में होता है और गैसियस एक्सचेंज जिसमें CO2 अंदर आती है फोटोसिंथेसिस के लिए वो भी दिन के समय होता है, तो ये तो गलत दे रखा है। दोनों प्रक्रियाएं एक साथ नहीं हो सकती, गलत है। मैंने अभी आपको बोला कि ये दिन के समय ट्रांसपिरेशन भी हो रहा है और CO2 भी अंदर आ रही है, इसका मतलब ये दोनों एक साथ हो सकती हैं। दोनों प्रक्रियाएं एक साथ हो सकती हैं क्योंकि जल और CO2 का विसरण गुणांक भिन्न होता है। आंसर इसका यही आएगा। उपर्युक्त प्रक्रियाएं केवल रात में हो सकती हैं, गलत, क्योंकि ट्रांसपिरेशन, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया दिन में होती है, रात में नहीं। तो दिन में ही ट्रांसपिरेशन होगा, तो दोनों एक साथ हो सकती हैं दिन में, रात में नहीं। तो आंसर आएगा थर्ड। यहां ध्यान रखना, ये जो विसरण गुणांक होता है, विसरण गुणांक मतलब कितनी तेजी से मॉलिक्यूल बाहर निकलता है, तो अलग-अलग विसरण गुणांक होने की वजह से दिन के समय एक ही स्टोमेटा से जल बाहर निकल सकता है ट्रांसपिरेशन के थ्रू और CO2 अंदर आ सकता है, क्योंकि इनके विसरण गुणांक कैसे होते हैं, अलग-अलग। विसरण गुणांक अलग होने की वजह से ये हो रहा है। आंसर आएगा थर्ड। नेक्स्ट, रंध्र छिद्र के खुलने में निम्नलिखित में से क्या सहायता करता है? अब देखिए, अगर रंध्र की बात करें तो स्टोमेटल जो पोर होता है उसके ओपनिंग में क्या सहायता करता है? द्वार कोशिकाओं की स्फीतता में कमी, गलत है। अगर ओपनिंग होना है तो द्वार कोशिकाओं के स्फीत यानी कि टर्जिडिटी बढ़ेगी, कम नहीं होगी। द्वार कोशिकाओं की कोशिका भित्ति में सेल्यूलोज सूक्ष्म तंतुओं का त्रिज्यीय विन्यास, ये हो सकता है क्योंकि सहायता की बात कर रखी है। द्वार कोशिकाओं की कोशिका भित्ति में सेल्यूलोज सूक्ष्म तंतुओं का अनुदैर्ध्य विन्यास, गलत, लॉन्गिट्यूडनल अरेंजमेंट नहीं होता। देखिए यहां अगर मैं गार्ड सेल्स के स्ट्रक्चर की बात करूं तो गार्ड सेल्स के स्ट्रक्चर में आपने पढ़ा होगा इसकी सेल वॉल में रेडियली अरेंज कुछ सेल्यूलोज माइक्रोफाइब्रिल्स पाए जाते हैं जो क्या करते हैं, ओपनिंग में हेल्प करते हैं। ध्यान रखना ये रेडियली अरेंज होते हैं, लॉन्गिट्यूडनली अरेंज नहीं होते।
द्वार कोशिकाओं की बाहरी भित्ति का संकुचन होता है, गलत। यहां पर ध्यान रखना आंसर क्या आ जाएगा, द्वार कोशिकाओं की कोशिका भित्ति में सेलुलोज सूक्ष्म तंतुओं का त्रिज्यीय विन्यास। देखिए ये कैसे पार्टिसिपेट करता है। मान लीजिए यहां मैं एक स्टोमेटा आपको बना के बता रहा हूं जिसमें ये दो गार्ड सेल्स हैं, इसमें रेडियली अरेंज माइक्रोफाइब्रिल्स यहां प्रेजेंट है। अब देखिए यहां पर क्या होगा, ये सब्सिडरी सेल्स है पास में, तो दिन के समय जब लाइट आएगी तो पोटेशियम आयन गार्ड सेल्स के अंदर इंटर करेगा। जैसा भी मैंने आपको बताया था पोटेशियम आयन जो एक्सचेंज थ्योरी है वो मोस्ट एक्सेप्टेड है, तो इसकी वजह से गार्ड सेल्स के अंदर जो सॉल्यूट कंसंट्रेशन है बढ़ेगी, इसकी वजह से पानी सब्सिडरी सेल से गार्ड सेल्स में एंटर करेगा, जिसकी वजह से टीपी बढ़ेगा। और जब टीपी बढ़ता है तो प्रेशर आउटर सेल वॉल की तरफ ज्यादा लगता है, तो इस केस में आउटर सेल वॉल बाहर की तरफ जाने लगती है। ये आप देख रहे हो ये आउटर वॉल है, ये आउटर वॉल बाहर की तरफ जाएगी टीपी बढ़ने की वजह से, तो इस केस में ये अपने साथ सेल्यूलोज माइक्रोफाइब्रिल्स को भी खींचता है। जब सेल्यूलोज माइक्रोफाइब्रिल खींचेंगे तो ये आंतरिक भित्ति को अपने साथ खींचते हैं, तो ये रेडियली अरेंज होने की वजह से ऐसा होता है। अगर ये लॉन्गिट्यूडनल अरेंज हो जाएंगे तो ये हेल्प नहीं कर पाएंगे, इसीलिए ध्यान रखना। Which of the following facilitate opening of stomatal aperture? Decrease in turgidity of guard cell, गलत है, टर्जिडिटी बढ़ती है। Radial orientation of cellulose microfibril in the cell wall of guard cell, बिल्कुल राइट है ये। लॉन्गिट्यूडनल ओरिएंटेशन गलत है ये। Contraction of outer wall of guard cell, outer wall का कॉन्ट्रैक्शन होता है, कॉन्ट्रैक्शन कभी नहीं होता। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट, रंध्रों की गतिशीलता किससे प्रभावित नहीं होती? अब देखिए अगर मैं स्टोमेटा के जो ओपनिंग और क्लोजिंग की बात करूं तो यहां रंध्रों की गतिशीलता या ओपनिंग एंड क्लोजिंग की जो बात है उसके कौन प्रभावित नहीं करता। तो अगर मैं तापमान की बात करूं, तापमान ज्यादा बढ़ेगा तो वाटर लॉस ज्यादा होगा, तो इस केस में स्टोमेटा क्लोज हो सकते हैं, यानी कि ये प्रभावित करेगा। प्रकाश, ध्यान रखना प्रकाश भी करेगा। अभी मैंने आपको बताया था जैसे ही दिन के समय प्रकाश आता है स्टोमेटा ओपन हो जाते हैं, तो ये भी प्रभावित करेगा। CO2, अगर CO2 की सांद्रता बढ़ जाती है तो इस केस में जो ABA hormone है उसका सिंथेसिस बढ़ जाता है और ABA stomata को क्लोज कर देता है। तो आप कह सकते हो CO2 की सांद्रता भी प्रभावित करेगी, लेकिन O2 की सांद्रता का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा स्टोमेटा की ओपनिंग और क्लोजिंग पर। तो इसलिए ध्यान रखना स्टोमेटल मूवमेंट पर जो है वो not affected होगा किसके थ्रू, O2 concentration से। आंसर आ जाएगा वन।
नेक्स्ट, जाइलम किसका स्थानांतरण करता है? जाइलम ट्रांसलोकेट। तो क्लियर एनसीईआरटी में लिख रखा है कि ये जो जाइलम होता है वो मेनली तो वाटर का ट्रांसपोर्ट करता है और वाटर के साथ साथ मिनरल्स का ट्रांसपोर्ट होता है, तो वाटर और मिनरल्स। लेकिन इसके अलावा आपने ये भी पढ़ा है कि जब बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है तो नाइट्रोजन फिक्सेशन की वजह से जो एमाइड बनते हैं या ऑर्गेनिक नाइट्रोजन होता है वो जाइलम वेसल्स के थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है। तो हम कह सकते हैं कुछ जैवीय नाइट्रोजन या ऑर्गेनिक नाइट्रोजन। इसके अलावा कुछ हार्मोन्स का भी ट्रांसपोर्ट करता है। तो आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड। तो ध्यान रखना जाइलम के थ्रू वाटर का ट्रांसपोर्ट होगा, वाटर के साथ साथ मिनरल्स साल्ट भी ट्रांसलोकेट होंगे और सम ऑर्गेनिक नाइट्रोजन का ट्रांसलोकेशन होगा, जैसे मैंने एग्जांपल बताया एमाइड्स एंड हार्मोन्स का भी ट्रांसपोर्टेशन होता है। आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट, फ्लोएम में शर्करा की गति की दिशा कौन सी होती है? अब देखिए फ्लोएम के अंदर अगर शुगर के ट्रांसलोकेशन की बात करें, जैसे ये मान लीजिए प्लांट है, यहां पर ये है लीफ, तो लीफ में फूड का सिंथेसिस होगा ट्रांसपिरेशन के थ्रू। अब ये जो फूड मटेरियल बने हैं ये फ्लोएम के थ्रू ट्रांसलोकेट होंगे। किसके थ्रू ट्रांसलोकेट होंगे? फ्लोएम के थ्रू। अब ये भी हो सकता है मे बी अपर साइड जाए, मे बी ये लोअर साइड जा सकते हैं, यानी कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो ऊपर की ओर भी जा सकते हैं अपवर्ड या डाउनवर्ड नीचे की ओर। तो इसीलिए इसको हम क्या कहेंगे? बाई डायरेक्शनल। क्या कहेंगे? बाई डायरेक्शनल। आंसर आ जाएगा सेकंड। तो ध्यान रखना बाई डायरेक्शनल। पादप कार्य की वैज्ञानिकों द्वारा गर्डलिंग या कटिबंध प्रयोग उस पादप ऊतक की पहचान के लिए किया गया जिसके द्वारा खाद्य का अभिगमन होता है, बिल्कुल सही। जल एवं खाद्य दोनों का अभिगमन होता है, गलत। परासरण दर्शाता, दर्शाया जाता है, गलत। जल का अभिगमन होता है, गलत। आंसर आएगा फर्स्ट। तो हमने फूड ट्रांसलोकेशन जब हम एनसीईआरटी में पढ़ते हैं उसी में लास्ट में गिर्डलिंग एक्सपेरिमेंट दे रखा है। गिर्डलिंग एक्सपेरिमेंट में क्या बताया गया था, इसमें एक प्लांट लिया गया है जिसमें सेकेंडरी ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, तो उसमें ये जो स्टेम था उस स्टेम के अंदर बार्क में up to the depth of phloem एक रिंग यहां पर कट की, तो उसमें बार्क को रिंग के फॉर्म में कट कर दिया। तो ध्यान रखना up to the depth of phloem यानी कि फ्लोएम तक, और फ्लोएम से अंदर अभी वस्कुलर कैम्बियम और जाइलम बचा हुआ है। तो इस केस में प्लांट में जब देखा गया कुछ कुछ टाइम बाद तो पता चला इसमें जहां रिंग बनाई थी उस रिंग से ऊपर का जो पार्ट था वो कैसा हो गया, थोड़ा सा फूल गया। क्यों फूल गया? क्योंकि पत्ती से जो भोज्य पदार्थ आ रहे थे फ्लोएम द्वारा वो नीचे की तरफ, रिंग से नीचे की तरफ मूव नहीं कर पाए, तो वो रिंग से ऊपर ही ऊपर इकट्ठे होते गए। इसकी वजह से यहाँ पर जो पार्ट है वो थोड़ा सा कैसा हो गया, फूल गया, स्वेलन हो गया। तो ये इस बात को दर्शाता है कि फूड मटेरियल का ट्रांसलोकेशन जाइलम के थ्रू ना नहीं होकर बल्कि फ्लोएम के थ्रू होता है, क्योंकि इसमें हमने फ्लोएम टिश्यू को कट किया था, जाइलम को नहीं। यानी कि उस टिश्यू की पहचान की गई जो फूड मटेरियल का ट्रांसलोकेशन करता है। आंसर आ जाएगा वन। ये तो अभी हमने डिस्कस किए थे ट्रांसपोर्ट इन प्लांट चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं मिनरल एलिमेंट, मिनरल न्यूट्रिशन से रिलेटेड। अब देखिए, सबसे पहले एसेंशियल मिनरल एलिमेंट से रिलेटेड हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है, निम्न में से कौन सा तत्व बायोटिन का संगठन है, संगठक है, यानी कि ऐसा कौन सा तत्व है जो बायोटिन में मिलता है। तो जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे क्लियर लिख रखा है कि बायोटिन में सल्फर पाया जाता है। क्या उपस्थित होता है? सल्फर, ना कैल्शियम, ना मैग्नीशियम, ना फास्फोरस। तो आंसर आ जाएगा फोर। कंस्टिट्यूएंट ऑफ बायोटिन, तो बायोटिन का कंस्टिट्यूएंट कौन है? सल्फर। आंसर आ जाएगा फोर। नेक्स्ट, पादप वृद्धि के लिए अधिक मात्रा में अपेक्षित खनिज कौन से हैं? अब देखिए, पादप वृद्धि के लिए जो अधिक मात्रा में अपेक्षित खनिज की बात की गई है, तो हम यहां अगर मिनरल्स की बात करें, दो टाइप के मिनरल्स हमने पढ़े हैं, एक तो माइक्रोन्यूट्रिएंट और दूसरा होता है मैक्रो न्यूट्रिएंट। माइक्रोन्यूट्रिएंट जिनकी आवश्यकता बहुत कम मात्रा में होती है, जबकि मैक्रोन्यूट्रिएंट जिनकी आवश्यकता बहुत अधिक मात्रा में होती है। अगर मैं मैक्रोन्यूट्रिएंट्स की बात करूं तो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में कौन-कौन से तत्व आ जाते हैं? Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, magnesium, phosphorus, potassium, calcium, sulphur. ठीक है, तो चार तीन सात एक आठ और एक नौ, कितने एलिमेंट आ गए इसमें? नाइन। बाकी एट एलिमेंट किसमें आ जाते हैं? माइक्रोन्यूट्रिएंट में। किसमें आ जाएंगे? माइक्रोन्यूट्रिएंट में। अब देखिए यहां पर पूछा क्या गया है, इसमें अधिक मात्रा में यानी कि मैक्रो के बारे में पूछा गया है।
अगर देखिए इसमें हम बात करें मैग्नीशियम मैक्रो है, सल्फर मैक्रो है, लेकिन लोहा और जिंक ये मैक्रो नहीं है, तो ये ऑप्शन गलत है। फास्फोरस मैक्रो है, पोटेशियम मैक्रो है, सल्फर मैक्रो है, कैल्शियम मैक्रो है, तो आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड। फिर भी देख लेते हैं, calcium macro, magnesium macro, manganese और कॉपर ये मैक्रो नहीं है, पोटेशियम फास्फोरस मैक्रो है, सेलेनियम ये नहीं है, ठीक है। तो इस केस में हम आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड। तो ध्यान रखना यहाँ पूछा गया है लार्ज अमाउंट में कौन से एलिमेंट की रिक्वायरमेंट होगी प्लांट की ग्रोथ के लिए, तो आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड, क्योंकि इसमें फास्फोरस, पोटेशियम, सल्फर और कैल्शियम ये सारे के सारे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स बता रखे हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से सभी तीन बृहद पोषक तत्व हैं? अब यहाँ ध्यान रखना ये NEET 2016 में क्वेश्चन दिया गया था, इसमें बताया तो गया था, पूछा गया था कि तीन बृहद पोषक, लेकिन इसमें कहीं भी आपको ऑप्शन में तीन बृहद पोषक नहीं मिलेंगे, ऐसा ही NEET में क्वेश्चन दिया गया था और वही क्वेश्चन हमने यहाँ आपको बता रखा है। अब देखिए तो इसमें हमें वो ऑप्शन देख लो जो इसमें सबसे ज्यादा से ज्यादा क्या है, मैक्रो न्यूट्रिएंट आपको दिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर इसमें नाइट्रोजन मैक्रो है, फास्फोरस मैक्रो है, तो इसमें कितने मैक्रो हो गए? दो। इसमें बोरॉन नहीं, जिंक नहीं, मैंगनीज नहीं, आयरन, कॉपर, मॉलिब्डेनम नहीं, मॉलिब्डेनम नहीं, मैग्नीशियम इसमें एक है, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा? फर्स्ट। तो इसमें ध्यान रखना सबसे ज्यादा मैक्रो न्यूट्रिएंट किसमें दे रखे हैं? पहले वाले में, इसीलिए हमारा जो करेक्ट आंसर जाएगा वो कौन सा है? फर्स्ट। ध्यान रखना इसमें तीन बृहद पूछे गए थे, लेकिन इन्होंने कोई भी ऑप्शन में ऐसा नहीं दिया था, इसलिए मैक्सिमम जो बृहद पोषक वाला ऑप्शन हमें चूज करना पड़ता है। नेक्स्ट यहां पर हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं फोर्थ, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कोशिकीय कोशिकाओं में स्फीति बनाए रखने के लिए उत्तरदायी है? तो जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे, एनसीईआरटी में क्लासिफिकेशन दे रखा है, कुछ एलिमेंट ऐसे होते हैं जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट होते हैं जैसे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। कुछ ऐसे भी एलिमेंट होते हैं जो एंजाइम को एक्टिव करते हैं या उसकी एक्टिविटी को कम करते हैं, जैसे मैग्नीशियम बता रखा है वहां पर, आयरन हो सकता है। तीसरा ऑप्शन इसमें बता रखा है कुछ ऐसे भी एलिमेंट हैं जो एनर्जी से रिलेटेड कंपाउंड्स के घटक होते हैं, जैसे फास्फोरस हो गया जो एटीपी का घटक है, या मैग्नीशियम हो गया जो क्लोरोफिल का घटक है। और चौथा आता है कुछ ऐसे तत्व जो स्फीतता को बनाए रखते हैं या आप कह सकते हो टर्जिडिटी को मेंटेन करते हैं, जिसमें आपको बताया गया है पोटेशियम। तो आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट।
जो सबसे ज्यादा मेन रिस्पॉन्सिबल कौन सा होता है? पोटेशियम। इसीलिए हमने अभी जो क्वेश्चन डिस्कस किया था ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स में, उसमें मेन जो थ्योरी आई थी वो पोटेशियम आयन एक्सचेंज थ्योरी थी। क्यों? क्योंकि जब पोटेशियम मूव कर रहा था तो टर्जिडिटी को चेंज कर रहा था। तो आंसर आ जाएगा वन। नेक्स्ट, पादपों द्वारा लोह का अवशोषण निम्नलिखित में से किस रूप में होता है? अब देखिए एनसीईआरटी में क्लियर दे रखा है कि प्लांट्स जो है वो आयरन का एब्जॉर्प्शन करती है फेरिक के फॉर्म में। किसके फॉर्म में एब्जॉर्ब करती है? फेरिक के फॉर्म में। यहां फेरिक और फेरस दोनों के फॉर्म में नहीं करती, मुक्त तत्व के रूप में नहीं करती, फेरस के रूप में नहीं करती। आंसर आएगा फोर्थ, फेरिक के रूप में। नेक्स्ट, अनिवार्य तत्व और पादपों में उनके कार्यों के विषय में निम्नलिखित में से सुमेलित कीजिए। यानी कि एक तरफ आपको ये एलिमेंट दे रखे हैं, एसेंशियल एलिमेंट, और दूसरी तरफ इनके कुछ फंक्शन दे रखे हैं, हमें इनको मैचिंग कराना है। तो देखिए इधर आयरन की बात करें तो आयरन किसमें, किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा? क्लोरोफिल के जैव संश्लेषण के लिए। तो जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे क्लियर दे रखा है कि iron required for the synthesis of chlorophyll. Zinc की रिक्वायरमेंट किस लिए होती है? आईएए, यानी कि ये ऑक्सिन के सिंथेसिस के लिए। तो जिंक की इंडोल एसिटिक एसिड या ऑक्सिन के सिंथेसिस के लिए, बोरॉन पॉलेन जर्मिनेशन के लिए, और जल के अपघटन के लिए मैंगनीज। तो आंसर क्या आ जाएगा? ए का थर्ड, बी का फोर्थ, ए का थर्ड, बी का फोर्थ, आंसर आ जाएगा वन। तो देखिए बी बोरॉन, पॉलन जर्मिनेशन और ये मैंगनीज, तो ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सी का सेकंड और डी का फर्स्ट। नेक्स्ट, ये भी हमें मैचिंग करानी है। तो देखिए इधर मैंगनीज, मैग्नीशियम, बोरॉन और लौह। अगर मैं मैंगनीज की बात करूं तो मैंगनीज की रिक्वायरमेंट किसके लिए होगी? प्रकाश संश्लेषण के दौरान जल के अपघटन में कार्य करता है। अब देखिए अगर मैं मैंगनीज की बात करूं तो आपने पढ़ रखा है फोटोसिंथेसिस के टाइम पर फोटोलिसिस ऑफ वाटर होता है, जिसके लिए एक आयन की रिक्वायरमेंट होती है, वो कौन सा है? मैंगनीज। तो मैंगनीज क्या करेगा? फोटोसिंथेसिस के टाइम पर वाटर की स्प्लिटिंग में पार्टिसिपेट करता है। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम श्वसन के एंजाइमों को सक्रिय करता है। तो ध्यान रखना, ये जैसे आप कह सकते हो हेक्सोकाइनेज एंजाइम है, तो उसके एंजाइम उसको एक्टिवेट करने का काम कौन करता है? मैग्नीशियम।
बोरॉन कैटलेज एंजाइम को सक्रिय करता है, नहीं, पराग के अंकुरण के लिए आवश्यक होता है। तो देखिए यहाँ पर बोरॉन पोलन ग्रेन के जर्मिनेशन के लिए बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड होता है और कैटलेज एंजाइम को एक्टिव करने का काम करता है लौह या आयरन। तो आप कह सकते हो मैग्नीज किससे रिलेटेड हो गया, फोर्थ से, तो ए का आ गया फोर्थ, बी मैग्नीशियम ये आ गया activate enzymes of respiration, boron required for pollen germination, और आयरन किसके लिए आ गया, फर्स्ट के लिए। तो फोर्थ, थर्ड, सेकंड और फर्स्ट, तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट, नाइट्रोजन और पोटेशियम की कमी के लक्षण सबसे पहले कहां दिखेंगे? अब देखिए किसी भी तत्व की कमी के लक्षण सबसे पहले कहां दिखेंगे ये इस बात पर भी डिपेंड करता है कि प्लांट के अंदर वो तत्व मोटिलिटी शो करता है या नहीं, अर्थात वो प्लांट के अंदर मोबाइल है या इमोबाइल है। अब देखिए अगर मैं यहां पर बात करूं दोनों एलिमेंट के लिए, अगर मान लीजिए कोई एलिमेंट है जो कैसा है, मोबाइल है, यहां मान लीजिए ये जीर्यमान पत्ती है यानी कि सेनेसिंग लीफ है जो ओल्ड हो चुकी है, अब इसको झड़ना है। तो अगर प्लांट को कोई ऐसे एलिमेंट जैसे नाइट्रोजन और पोटेशियम नहीं मिल रहे तो इस केस में प्लांट क्या करेगा, ओल्ड लीफ से इस नाइट्रोजन और पोटेशियम को मूव कराएगा और मूव कराकर कहां इसको भेजेगा, जहां पर शीर्ष भाग की ओर जहां नई पत्तियों का निर्माण हो रहा होता है। तो आप कह सकते हो जब पत्ती इस ओल्ड लीफ से नाइट्रोजन और पोटेशियम निकल जाएंगे तो कमी के लक्षण कहां उत्पन्न होंगे, सबसे पहले पुरानी पत्तियों में या जीर्यमान पत्तियों में। ठीक है, तो ध्यान रखना अगर कोई एलिमेंट मोबाइल नहीं होता तो इस केस में वहां लक्षण कमी के सबसे पहले कहां आते, शीर्ष भागों पर आते, बल्कि पुरानी पत्तियों में नहीं आते, जैसे कैल्शियम। तो आप कह सकते हो नाइट्रोजन और पोटेशियम की कमी के लक्षण सबसे पहले कहां आ जाएंगे, ओल्ड लीफ के अंदर आएंगे। तो ध्यान रखना deficiency symptoms of nitrogen potassium are visible first in senescing leaf, because ये जो सेनेसिंग लीफ है यहां से नाइट्रोजन और पोटेशियम इजीली मोबिलाइज होकर जहां, अ, एपिकल पार्ट है वहां की तरफ ट्रांसलोकेट हो जाएंगे। तो सबसे पहले जो विजिबल होंगे कैरेक्टर डेफिशिएंसी के वो ओल्ड लीफ में होंगे। आंसर आ गया 1। नेक्स्ट, कौन से दो प्रमुख सूक्ष्म जैविक प्रक्रिया हैं जो स्थिरीकृत नाइट्रोजन को नाइट्रोजन गैस के रूप में वायुमंडल में परिवर्तित कर देती हैं? Which two distinct microbial process responsible for the release of fixed nitrogen as nitrogen gas? यानी कि नाइट्रोजन फिक्स हो चुका है अमोनियम के फॉर्म में, अब इस अमोनियम को जो फिक्स्ड नाइट्रोजन है अमोनियम के फॉर्म में, उसको कौन सी दो प्रोसेस हैं जो नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट करती हैं। तो ध्यान रखना, जो नाइट्रोजन फिक्स नाइट्रोजन है, लाइक जैसे अमोनियम के फॉर्म में यहाँ प्रेजेंट है, अमोनियम आयन के फॉर्म में, तो इस अमोनियम आयन को एक प्रोसेस चलती है जिसका नाम है अमोनियम का अनॉक्सी ऑक्सीकरण, यानी कि एनारोबिक अमोनियम ऑक्सीडेशन, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं एन, एक सेकंड, इसको हम शॉर्ट में बोलते हैं एनामॉक्स। मैं आपको यहां लिख के दे, दे लिख देता हूं। देखिए, एनारोबिक में से एन ले लिया तो ये हो गया एन, अमोनियम में से ए डबल एम ले लिया और ऑक्सीडेशन का ऑक्स ले लिया, तो इसको शॉर्ट में बोलते हैं एनामॉक्स। ठीक है, तो एनारोबिक अमोनियम ऑक्सीडेशन से अमोनिया डायरेक्ट किसमें बदल सकता है, नाइट्रोजन गैस में। और या तो डीनाइट्रिफिकेशन से जो अमोनियम है वो पहले नाइट्राइट में बदलेगा, फिर नाइट्रेट में, और वापस नाइट्रेट से क्या बन जाएगा यहाँ पर, जो नाइट्रोजन गैस बन जाएगी। तो आप कह सकते हो एक तो एनारोबिक अमोनियम ऑक्सीडेशन होगा और दूसरा डीनाइट्रिफिकेशन होता है। आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट, नॉस्टॉक में उपस्थित विशिष्ट कोशिका जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करती है। तो ध्यान रखना, अगर मैं नॉस्टॉक की बात करूं, नॉस्टॉक क्या है, एक बीजीए है, और बीजीए के अंदर क्या प्रेजेंट होती है, एक विशिष्ट टाइप की सेल जिसको बोलते हैं हेट्रोसिस्ट। और ये जो हेट्रोसिस्ट है इसी के अंदर प्रेजेंट होता है एक एंजाइम, नाम है नाइट्रोजिनेज, और इसी नाइट्रोजिनेज की वजह से ये नॉस्टॉक नाइट्रोजन फिक्सेशन कर सकता है, यानी कि वायुमंडलीय नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट कर देता है। तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट, हेट्रोसिस्ट। तो ध्यान रखना, नॉस्टॉक के अंदर स्पेशलाइज्ड सेल होती है हेट्रोसिस्ट। नेक्स्ट, फलीदार पादपों में वायुमंडलीय नाइट्रोजन स्थिरीकरण का पहला स्थिर उत्पाद क्या होता है? तो देखिए, जब वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिरीकृत किया जाता है फलीदार पादपों में, तो आपको पता है फलीदार पादपों की जो जड़ होती है उसमें मूल ग्रंथिकाएं पाई जाती हैं। इस ग्रंथिका के अंदर बैक्टीरिया होता है जैसे राइजोबियम। राइजोबियम क्या करता है, एनवायरमेंट की नाइट्रोजन को फिक्स करके किसमें बदलता है, अमोनिया में। तो आप कह सकते हो नाइट्रोजन फिक्सेशन के बाद जो पहला स्टेबल प्रोडक्ट बनता है वो कौन सा होता है, अमोनिया। कौन सा है, अमोनिया। आंसर आ जाएगा फोर्थ।
नेक्स्ट, नाइट्रोजन स्थिरीकरण के दौरान ऑक्सीजन के विषैले प्रभाव से नाइट्रोजनेज को निष्क्रियकरण किसके द्वारा रोका जाता है? During biological nitrogen fixation inactivation of nitrogenase by oxygen poisoning is prevented by, यानी कि बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन के टाइम पर नाइट्रोजनेज को ऑक्सीजन के थ्रू इनएक्टिव होने से कौन रोकता है? तो ध्यान रखना यहां पर एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है जिसका नाम है लेग हीमोग्लोबिन, और लेग हीमोग्लोबिन किसके फॉर्म में फंक्शन करता है? ये ऑक्सीजन O2 का अपमार्जक होता है, या आप कह सकते हो O2 का स्केवेंजर होता है। तो ये ऑक्सीजन को ग्रहण कर लेता है और ऑक्सीजन को नाइट्रोजनेज तक नहीं पहुंचने देता, इसीलिए नाइट्रोजनेज के आसपास परिस्थितियां अवायवीय रहती हैं और नाइट्रोजनेज आसानी से वातावरण की नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट करता रहता है। तो आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट, थायोबेसिलस जीवाणुओं का एक समूह है जो निम्नलिखित में से कौन सा कार्य करने में सहायता करता है? यानी कि थायोबेसिलस कौन सा ग्रुप है बैक्टीरिया का जो क्या करता है वो हमें बताना है। अब देखिए, हम अगर एनसीईआरटी में पढ़ें तो क्लियर बता रखा है, एक प्रक्रिया आती है डीनाइट्रिफिकेशन या विनाइट्रीकरण। तो डीनाइट्रिफिकेशन में फिक्स्ड नाइट्रोजन जो है नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट होती है। इसके लिए कुछ बैक्टीरिया पार्टिसिपेट करते हैं, लाइक जैसे इसमें आ जाएगा थायोबेसिलस एंड स्यूडोमोनास। ये बैक्टीरिया डीनाइट्रिफिकेशन परफॉर्म करते हैं। तो आंसर आ जाएगा सेकंड, विनाइट्रीकरण। सिंपल एनसीईआरटी बेस है। अब देखिए नेक्स्ट, फलीदार फलों वाले पादपों की जड़ ग्रंथिकाओं में नाइट्रोजनेज द्वारा उत्प्रेरित अभिक्रिया का या के उत्पाद कौन से हैं? यानी कि जो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं उनमें रूट नोड्यूल्स के अंदर नाइट्रोजनेज द्वारा किसका फॉर्मेशन किया जाता है। तो आप जब एनसीईआरटी में देखेंगे तो नाइट्रोजनेज, ये जो सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन है उसके लिए एक रिएक्शन बता रखी है, N two plus eight eight H positive plus eight electron plus, इसमें लगते हैं सिक्सटीन ए टी पी, और अंत में क्या बनता है इसमें, तो देखिए यहाँ, अ, टू एन एच थ्री plus H two plus सोलह ए डी पी प्लस सोलह इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। तो आप देख रहे हैं उत्पाद क्या है, अमोनिया और हाइड्रोजन गैस। तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड, अमोनिया एंड हाइड्रोजन। ठीक है, तो आंसर क्या आ गया, सेकंड। नेक्स्ट, ये यहां पर आपको मैचिंग करनी है। अब देखिए यहां पर नाइट्रोकोकस बैक्टीरिया, राइजोबियम, इन सबको हमें मिलाना है। अगर मैं नाइट्रोकोकस की बात करूं तो ये जो नाइट्रोकोकस बैक्टीरिया है ये क्या करता है, अमोनिया को नाइट्राइट में बदलता है। तो नाइट्राइट का नाइट्रेट, अमोनिया का नाइट्राइट में परिवर्तन, तो एक आ गया सेकंड। राइजोबियम क्या करता है, वायुमंडलीय नाइट्रोजन को अमोनिया में परिवर्तित करता है। थायोबेसिलस, अभी हमने बात की थी, थायोबेसिलस क्या है, विनाइट्रीकारी जीवाणु है, यानी कि विनाइट्रीकरण करता है। और बच्चा नाइट्रोबैक्टर, ये नाइट्राइट को नाइट्रेट में परिवर्तित करता है। तो ए का सेकंड, बी का फोर्थ, ए का सेकंड, बी का फोर्थ, सी का फर्स्ट और डी का थर्ड। आंसर आ जाएगा फोर्थ। तो ध्यान रखना, नाइट्रोकोकस ये कन्वर्ट करता है अमोनिया को नाइट्राइट में, राइजोबियम कन्वर्ट करता है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को अमोनिया में, थायोबेसिलस कन्वर्ट करता है, ये डीनाइट्रिफिकेशन में पार्टिसिपेट करता है, और नाइट्रोबैक्टर कन्वर्ट करता है नाइट्राइट को नाइट्रेट में। आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एल्नस की जड़ों में नाइट्रोजन स्थिरीकारक ग्रंथिकाएं उत्पन्न करता है? तो ध्यान रखना, ये जो एल्नस प्लांट है ये नॉन लेग्यूमिनस प्लांट है, और इस एल्नस प्लांट के अंदर एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है फ्रैंकिया। ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन फॉर्म करता है और रूट नोड्यूल्स बनाता है। तो आप कह सकते हैं कि एल्नस की जड़ों में नाइट्रोजन स्थिरिका ग्रंथिकाओं का उत्पादन किसके द्वारा किया जाता है, बैक्टीरिया फ्रैंकिया के द्वारा किया जाता है। तो ध्यान रखना, इसमें आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट, लेग्यूमिनस या फलीदार पादपों की जड़ ग्रंथिका के अंदर नाइट्रोजनेज एंजाइम को कौन बचाता है? यही क्वेश्चन देखो एक बार फिर रिपीट हो गया कि यहां पर जो रूट नोड्यूल्स होते हैं लेग्यूम्स प्लांट के अंदर, उसमें नाइट्रोजनेज को प्रोटेक्ट कौन करता है? तो मैंने अभी आपको बताया था एक पिगमेंट होता है जिसका नाम है लेग हीमोग्लोबिन, और लेग हीमोग्लोबिन इसको प्रोटेक्ट करता है। तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ।
आप देखिए यहाँ पर आपको मैचिंग करानी है सूची वन और सूची सेकंड में। यहाँ दे रखा है पोरिन प्रोटीन। अब देखिए पोरिन क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया की बाहरी झिल्ली में उपस्थित बड़े छिद्र होते हैं। लेग हीमोग्लोबिन देखिए वापस वही घूम के आ गया, ये गुलाबी रंग का पिगमेंट होता है। एच पॉजिटिव संचयन, अगर मैं एच पॉजिटिव संचयन की बात करूं, स्टोरेज ऑफ एच पॉजिटिव, तो ये कहां होता है, थाइलेकोइड के ल्यूमेन के अंदर जब फोटोसिंथेसिस होती है। श्वसन की बात करूं तो श्वसन एक एम्फीबोलिक पथ होता है, यानी कि ए का आ गया फोर, तो आंसर आ जाएगा हमारा फोर्थ, क्योंकि एक में ही दे रखा है। बी का आ गया फर्स्ट, सी का आ गया सेकंड, डी का आ गया थर्ड। तो देखिए पोरिन प्रोटीन क्या है, ये एक ह्यूज पोर होती है जो माइटोकॉन्ड्रिया की आउटर मेम्ब्रेन में पाया जाता है। लेग हीमोग्लोबिन पिंक कलर का पिगमेंट्स है। ल्यूमेन ऑफ थाइलेकॉइड में एच पॉजिटिव का एक्यूमुलेशन होगा और रेस्पिरेशन किस टाइप का होगा, एम्फीबोलिक पाथवे। तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं 19 नंबर। तो देखिए निम्नलिखित में से कौन सा युग्म स्वतंत्र रूप से रहने वाले नाइट्रोजन स्थिरीकारक वायवीय जीवाणुओं को दर्शाता है। तो आप जब एनसीईआरटी में पढ़ेंगे तो क्लियर बता रखा है कि free living aerobic nitrogen fixing bacteria कौन-कौन से हैं, एजोटोबैक्टर और बेजरिंकिया। तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ। ये एनसीईआरटी में क्लियर आपको दर्शा रखा है, क्लियर नो आंसर आ जाएगा फोर्थ। तो यहां पर हमने डिस्कस किया प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, मिनरल न्यूट्रिशन और ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स। मैं आशा करता हूं कि आप इन क्वेश्चन से बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लेंगे और अच्छे से अच्छे, अ, तरीके से जो है NEET आप देंगे। Thank you.